जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग झारखंड JFWCE परीक्षा 2024 यानी कि झारखंड field worker competitive exam 2024 का जो आपका एग्जाम कंडक्ट होने वाला है, यदि आप इस फॉर्म को फिलअप किए हैं तो आज के ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंटफुल रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग पेपर थ्री की तैयारी करने वाले हैं, जिसमें से पेपर थ्री के अंतर्गत देखा जाए तो सामान्य अध्ययन यानी कि gk gs से आपके एग्जाम में 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और आज की इस वीडियो के माध्यम से हम टॉप 25 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं जो कि हर एक गवर्नमेंट एग्जाम में बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उन्हीं सभी क्वेश्चन को इस वीडियो के माध्यम से कवर कराया जाएगा और सारे क्वेश्चन आपके न्यू सिलेबस पर आधारित है, ठीक है। तो आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखना है ताकि आपका एग्जाम में किसी भी क्वेश्चन गलत ना हो और इस बार आपका सिलेक्शन हो पाए, ठीक है। तो चलिए टाइम को वेस्ट ना करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका ये जो झारखंड फील्ड वर्कर का जो आपका एग्जाम होगा ये आपका तीन पेपर में एग्जाम होने वाला है, पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री, ठीक है। पेपर वन की बात करें तो ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग पेपर है, और पेपर टू की बात करें और पेपर थ्री की बात करें तो फाइनल मेरिट लिस्ट जो आपका बनेगा ये पेपर टू और पेपर थ्री के आधार पर बनेगा। तो आपको तैयारी जो एकदम, एकदम जबरदस्त तरीके से करना है, ये पेपर टू और पेपर थ्री की तैयारी करना है, क्योंकि आपका फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनेगा, फाइनल जो सिलेक्शन दिलाएगा ये पेपर टू और पेपर थ्री ही दिलाने वाला है, ठीक है। कि नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है? दोस्तों ये जो नीरज चोपड़ा है इनका संबंध इनमें से कौन सा खेल से है? तो राइट आंसर हो जाएगा option number C, javelin throw. जी हाँ दोस्तों, ये जो नीरज चोपड़ा है इनका संबंध कौन सा खेल से है? तो जैवलिन थ्रो। और इन्होंने दोस्तों भारत के लिए गोल्ड मेडल भी जीता था, ये भी आपको याद होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि भारत में पहली बार जनता कर्फ्यू कब लगा था? दोस्तों आप सभी को पता होगा कि जब भारत में पहली बार कोरोना वायरस आया था तो उसी समय जनता कर्फ्यू लगाया गया था, ठीक है। लेकिन ये कौन सा ईस्वी में लगाया गया था दोस्तों? तो राइट आंसर होगा 22 मार्च 2020 में दोस्तों भारत में पहली बार जनता कर्फ्यू लगा था, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि भारत में पहली रेल किस वर्ष चली थी? दोस्तों भारत की बात करें तो भारत में ये जो पहली रेल चली थी ये कौन से ईस्वी में चली थी? तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी में दोस्तों भारत में पहली बार रेल चली थी, ये आपको याद रखना है। और कहाँ से कहाँ के बीच चली थी दोस्तों? तो मुंबई से लेकर के थाने के बीच चली थी, ठीक है। मुंबई से लेकर के कहाँ तक? तो थाने के बीच दोस्तों ये भारत में पहली पहली रेल चली थी। टोटल कितना किलोमीटर चला था? तो चौंतीस किलोमीटर, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेब का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? दोस्तों सेब की सर्वाधिक उत्पादन की बात करें तो इनमें से कौन से राज्य में है जो कि सेब का सबसे अधिक उत्पादन होता है? जम्मू कश्मीर, केरल, राजस्थान या फिर हिमाचल प्रदेश। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, जम्मू कश्मीर में सबसे अधिक सेब का उत्पादन होता है, यानी ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डांडिया किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? दोस्तों बहुत ही ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन, कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि जो डांडिया है ये कौन सा राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। तो डांडिया की बात करें मेरे दोस्त तो राइट आंसर हो जाएगा गुजरात का प्रमुख लोक नृत्य क्या है, तो डांडिया, यानी option number B right answer हो जाएगा गुजरात। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि भारत के सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन थे? दोस्तों भारत में देखा जाए तो सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन थे जो कि प्रधानमंत्री बने थे? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट आंसर हो जाएगा option number D Rajiv Gandhi Bharat के सबसे युवा प्रधानमंत्री थे। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं सभी क्वेश्चन आपके हर एक एग्जाम से काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंटफुल रहने वाले हैं, ठीक है, इसलिए आपको दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान का राज्य, राजस्थान राज्य का लोक नृत्य क्या है? दोस्तों ये राजस्थान राज्य है, इसकी लोक नृत्य की बात करें तो यहाँ का मुख्य लोक नृत्य क्या है? तो घूमर यहाँ का लोक नृत्य है, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा घूमर। अगला क्वेश्चन है कि लाल नगरी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? दोस्तों इनमें से कौन सा शहर को लाल नगरी के नाम से जाना जाता है? तो लाल नगरी की बात करें तो अलीगढ़। जी हाँ दोस्तों, जो अलीगढ़ है इसे लाल नगरी के नाम से जाना जाता है, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा अलीगढ़। अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी दोस्तों कि 200 के नोटों पर किसका चित्र अंकित होता है? दोस्तों ये 200 रुपये का नोट है, इस पर आप सभी को पता होना चाहिए कि किसका फोटो लगा होता है, किसका चित्र अंकित होता है दोस्तों। तो राइट आंसर होगा सांची स्तूप का, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट राइट आंसर होगा सांची का स्तूप, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का लोह पुरुष किसे कहा जाता है? दोस्तों ये भारत की लोह पुरुष है, ये इनमें से कौन से व्यक्ति को भारत का लोह पुरुष कहा जाता है? भगत सिंह, महात्मा गांधी, चंद्रशेखर आजाद या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का लोह पुरुष कहा जाता है, यानी option number D right answer हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, जो छत्तीसगढ़ राज्य है इसकी राजधानी क्या है? तो छत्तीसगढ़ की राजधानी कहाँ पर है दोस्तों? तो रायपुर जो है ये छत्तीसगढ़ की राजधानी है, यानी option number B right answer हो जाएगा। और ये जयपुर किसकी राजधानी है? तो जयपुर जो है दोस्तों ये राजस्थान का राजधानी, ठीक है। तो आपको कंफ्यूजन नहीं करना, रायपुर जो है ये छत्तीसगढ़ की राजधानी है और जयपुर जो है ये राजस्थान की कैपिटल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आम का शहर किसे कहा जाता है? दोस्तों आम का शहर की बात करें तो इनमें से कौन सा शहर है जिसे आम का शहर कहा जाता है? आगरा, लखनऊ, रामपुर या फिर अजमेर को। तो आम का शहर जो कहा जाता है ये कहा जाता है लखनऊ को, यानी option number B right answer होगा लखनऊ। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से गुजरात राज्य की राजधानी क्या है? दोस्तों गुजरात की राजधानी की बात करें तो गांधीनगर जो है ये गुजरात की राजधानी है, यानी ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर होगा गांधीनगर, ठीक है।
अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि किस भारतीय बैंक की सबसे अधिक शाखाएं? दोस्तों इनमें से कौन सा भारतीय बैंक है जिसकी सबसे अधिक शाखाएं हैं? तो राइट आंसर होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जो कि इस बैंक की सबसे अधिक शाखाएं हैं, यानी ऑप्शन ये राइट आंसर होगा State Bank of India. Next question क्या पूछा गया है कि कथकली किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? दोस्तों जो कथकली है ये इनमें से कौन सा राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो केरल का प्रसिद्ध लोक नृत्य क्या है? तो कथकली, यानी ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर होगा केरल। अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? दोस्तों जो प्रधानमंत्री पीएम प्राइम मिनिस्टर होते हैं, इसको शपथ इनमें से कौन से व्यक्ति के द्वारा दिलाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति के द्वारा। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा राष्ट्रपति, ठीक है। और अभी वर्तमान समय में भारत के राष्ट्रपति कौन है दोस्तों? इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों मैं हर एक स्टूडेंट का कमेंट पढ़ता हूँ, इसलिए आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, ठीक है, कि वर्तमान समय में भारत के राष्ट्रपति कौन है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का सबसे सुरक्षित व्यक्ति कौन है? दोस्तों भारत के सबसे सुरक्षित व्यक्ति की बात करें मेरे दोस्त, तो सबसे सुरक्षित व्यक्ति किसे माना जाता है? तो प्रधानमंत्री को दोस्तों भारत का सबसे अधिक सुरक्षित व्यक्ति माना जाता है, क्योंकि दोस्तों इनके आगे पीछे काफी ज़्यादा सिक्योरिटी होता है। आने option number B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि त्योहारों का नगर किसे कहा जाता है? दोस्तों ये जो त्योहारों का नगर है ये किसे कहा जाता है? ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे मदुरे को, ठीक है। मदुरे, मदुरे को जो है दोस्तों ये त्योहारों का नगर कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि घाटों का नगर किसे कहा जाता है? दोस्तों जो घाटों का नगर है ये इनमें से किसे कहा जाता है? गया, चंडीगढ़, झारखंड या फिर वाराणसी को। तो दोस्तों वाराणसी को जो है ये घाटों का नगर कहा जाता है, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर होगा वाराणसी। अगला क्वेश्चन है कि भारत का सबसे गर्म राज्य कौन सा है? दोस्तों भारत के सबसे गर्म राज्य की बात करें तो राजस्थान जो है, जो कि भारत का सबसे गर्म राज्य है, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान, ठीक है, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पुरानी गंगा के नाम से किस नदी को जाना जाता है? दोस्तों ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन में ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि जो पुरानी गंगा के नाम से इनमें से कौन सी नदी को जाना जाता है? तो गोदावरी नदी को जो है दोस्तों ये पुरानी गंगा के नाम से जाना, जाना जाता है, यानी ऑप्शन ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सबसे अधिक सौर ऊर्जा का उत्पादन कहाँ होता है? दोस्तों भारत में बात करें तो सबसे अधिक सौर ऊर्जा का ये जो उत्पादन होता है ये इनमें से कौन सा राज्य में होता है? बिहार, केरल, राजस्थान या फिर उड़ीसा में। तो सबसे अधिक सौर उत्पा सौर ऊर्जा का उत्पादन कहाँ पर होता है? तो राजस्थान में, ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर होगा राजस्थान।
अगला क्वेश्चन है कि रसगुल्ले का आविष्कार कहाँ हुआ था? दोस्तों ये जो रसगुल्ला हम लोग खाते हैं इसका आविष्कार की बात करें तो इसका आविष्कार कौन से राज्य में हुआ था? तो इसका आविष्कार दोस्तों हुआ था बंगाल में, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, बंगाल। अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पांच नदियों की भूमि किस नदी को कहा जाता है? दोस्तों जो पांच नदियों की भूमि है ये इनमें से कौन सी नदी को कहा जाता है? पंजाब, नागालैंड, बंगाल या फिर बिहार को। तो दोस्तों पांच नदियों की जो भूमि कहा जाता है ये पंजाब को कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा पंजाब। अगले क्वेश्चन है कि पानी पूरी बनाने की शुरुआत किस देश में हुई थी? दोस्तों जो पानी पूरी बनाने की शुरुआत इनमें से कौन सा देश में हुआ था? तो भारत में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। और दोस्तों आप टॉप 25 क्वेश्चन में से कितने ऐसे क्वेश्चन थे जिसका आंसर आप सही सही कर पाए, अपना स्कोर हर एक स्टूडेंट ईमानदारी पूर्वक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इससे पहले मैंने बहुत सारे प्रैक्टिस सेट का वीडियो बना दिया हूं, यदि आप उन सभी वीडियो को नहीं देखे तो मैं प्ले लिस्ट बना दिया हूँ जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। आप प्लीज़ जा करके उन सभी वीडियो को एक एक बार जरूर पढ़ ले, क्योंकि दोस्तों उन सभी वीडियो में सिर्फ उन्हीं सभी क्वेश्चन को लिया गया है जो कि पिछले दस या पंद्रह वर्षों में देखा जाए तो गवर्नमेंट एग्जाम के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं वहां पर बार बार पूछे गए हैं। तो रिवीजन के उद्देश्य से आप हर एक प्रश्न को पढ़ ले ताकि आपका किसी भी एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो, ठीक है, क्योंकि सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड है। और यदि आप इसी तरह और भी आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर दिन जाना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से मैं सिर्फ उन्हीं सभी क्वेश्चन को कवर कराता हूँ जो कि आपके एग्जाम्स के लेवल के होते हैं, जो कि आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।